हेलो दोस्तों, मैं राहुल स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर से ही आपके अपने YouTube channel online life में, जहां मिलता है आपको Online सॉल्यूशन। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं IGCAR की नई वैकेंसी के बारे में। अब आप सोच रहे होंगे कि IGCAR होता क्या है, तो IGCAR होता है Indira Gandhi centre of atomic research. ठीक है, तो इसमें नई वैकेंसी निकली है, टोटल कितनी पोस्ट निकली है, क्या क्या वैकेंसी निकली है, कितनी यहाँ पर आप कौन सी क्वालिफिकेशन आपके पास होना चाहिए इसमें अप्लाई करने के लिए, पूरी जानकारी आज के इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ। तो यहाँ पर पहले नोटिफिकेशन बताऊँगा, फिर अप्लाई कैसे करना है वो बताऊँगा। यहाँ पर आप नोटिफिकेशन देख सकते हैं, Online application are invited for direct recruitment from eligible Indian citizen to fill up the following post in Indira Gandhi Centre of Atomic Research IGCAR Kalpakkam through website. ठीक है, तो यहाँ पर वैकेंसी निकली है और इसमें अप्लाई कैसे करना है यहाँ पे Online, वो मैं बताने वाला हूँ। बहुत बड़ा यहाँ पर नोटिफिकेशन दिया है IGCAR की तरफ से, तो इस नोटिफिकेशन को ना बताते हुए मैं आपको जो कि मैंने बनाया है यहाँ पर नोटिफिकेशन, उसको मैं डायरेक्ट आपको बता देता हूँ। उसमें मेन मेन चीज़ मैंने मेंशन कर दी। यहाँ पे आप देख सकते हैं IGCAR various vacancy recruitment 2021 apply online for 337 vacancy थी। यहाँ पर वैकेंसी कितनी है, 337। ठीक है, 337 यहाँ पर टोटल वैकेंसी है। और यहाँ पर ब्रीफ इन्फॉर्मेशन दिया है, Indira Gandhi centre of atomic research has published notification for the recruitment of technician, UDC and other vacancies. Those candidates who are interested in the vacancy detail and complete all eligibility criteria can read the notification and apply online. ठीक है, तो आपको नोटिफिकेशन पहले पढ़ लेना, उसके बाद अप्लाई करना है। चलिए अब इसमें बात कर लेते हैं डेट की, फीस की और यहाँ पर आपको क्या-क्या क्वालिफिकेशन चाहिए इसकी हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं थोड़ा इसका जूम आउट कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिख पाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं इंदिरा गांधी जो IGCAR का एडवर्टाइजमेंट नंबर दो दो हज़ार इक्कीस है। ठीक है, तो इसके हिसाब से आपको यहाँ पर अप्लाई करना है। इंपॉर्टेंट डेट की हम बात कर लेते हैं यहाँ पे, तो इसमें स्टार्टिंग अप्लाई करने की जो डेट है वो है पंद्रह चार दो हज़ार इक्कीस, मतलब आज से आज अप्लाई कर सकते हैं पर पंद्रह अप्रैल से, और लास्ट डेट जो है चौदह मई दो हज़ार इक्कीस। आप चौदह मई दो हज़ार इक्कीस तक इसमें अप्लाई कर पाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये बात हो गई लास्ट डेट और स्टार्टिंग डेट की। वैकेंसी डिटेल की हम यहाँ पर बात कर लेते हैं। पोस्ट नेम, टोटल कितनी वैकेंसी, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, एज लिमिट क्या चाहिए, इसकी पूरी डिटेल हम यहाँ पर जान लेते हैं। साइंटिफिक ऑफिसर की यहाँ पर वैकेंसी है, एक पोस्ट है, एम टेक चाहिए, एम एस सी चाहिए, पी एच डी चाहिए विथ रिलेवेंट एक्सपीरियंस के साथ में। ठीक है, तो आपके पास ये बी टेक है, एम एस सी या पी एच डी है, तो आप इसमें फॉर्म भर सकते हैं। अट्ठारह चालीस साल की यहाँ पर जो है एज लिमिट मांगी गई है। टेक्निकल ऑफिसर ई ग्रेड पे यहाँ पर चाहिए एक पोस्ट, और बी ई या बी टेक होना चाहिए विथ रिलेवेंट एक्सपीरियंस के साथ में, एज लिमिट वही रहेगी। साइंटिफिक ऑफिसर यहाँ पर चाहिए तीन पोस्ट है, B E, B S C, M S C या पी एच डी होनी चाहिए रिलेवेंट एक्सपीरियंस के साथ में। ठीक है, तो इसका फुल नोटिफिकेशन आपको पढ़ लेना है, कितना एक्सपीरियंस वगैरह चाहिए। टेक्निकल ऑफिसर यहाँ पे चाहिए इकतालीस पोस्ट है, और यहाँ पर भी B E, B S C, M S C या पी एच डी चाहिए, और अट्ठारह से पैंतीस साल की यहाँ पर उम्र होना चाहिए। ठीक है, चलिए अब हम बात करते हैं टेक्नीशियन बी क्रेन ऑपरेटर की। एक पोस्ट है एसएससी या एचएससी, मतलब टेंथ या ट्वेल्थ पास भी इसको आवेदन कर सकता है। अठारह से पच्चीस साल की इसमें उम्र चाहिए। अब इसमें नेक्स्ट वैकेंसी आती है स्टेनोग्राफर ग्रेड थ्री की, तो चार वैकेंसी है। एसएससी विथ टाइपिंग नॉलेज, आपके पास टेंथ विथ टाइपिंग नॉलेज होना चाहिए और अठारह से सत्ताईस साल की यहाँ पर एज लिमिट मांगी गई है। अपर की यहाँ पर आठ पोस्ट है, डिग्री चाहिए आपको विथ रिलेवेंट एक्सपीरियंस के साथ में आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। अपर डिवीज़न क्लर्क क्लर्क की टाइपिंग भी इसमें चाहिए। ड्राइवर की दो वैकेंसी है, टेंथ प्लस होना चाहिए, प्लस टेंथ पास होना चाहिए, प्लस हैवी लाइसेंस होना चाहिए आपके पास। सिक्योरिटी गार्ड की यहाँ पे दो वैकेंसी है। वर्क असिस्टेंट कैंटीन अटेंडेंट की यहाँ पे बीस और पंद्रह वैकेंसी है और इसमें भी टेंथ पास आउट आप होना चाहिए और आपके पास अट्ठारह से पच्चीस साल की आपकी उम्र होना चाहिए। स्टेपेंडरी ट्रेनिंग यहाँ पर चाहिए अड़सठ, डिप्लोमा इंजीनियरिंग होना चाहिए, बीएससी होना चाहिए केमिस्ट्री फिजिक्स से, ठीक है। उसके बाद स्टेपेंडरी ट्रेनिंग यहाँ पर चाहिए एक सौ इकहत्तर, टेंथ ट्वेल्थ और आईटीआई के हिसाब से यहाँ पर पोस्ट रखी गई है, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। Interested candidate can read the full notification before apply online. तो यहाँ पर फिर से इन्होंने बताया कि पहले आपको नोटिफिकेशन फुल पढ़ लेना, उसके बाद अप्लाई करना है Online. अब Online अप्लाई कैसे करना वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना। ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाने के बाद यहाँ पर देखिए IGCAR का ये आप ऑफिशियल वेबसाइट, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इस पर आ जाने के बाद आपको कहाँ पर क्लिक करना है वो मैं बताने वाला हूँ। तो इसके पहले थोड़ा इसको जूम आउट कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिख पाए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आता है रिक्रूटमेंट का। यहाँ पे जब इसको स्लाइड करेंगे तो रिक्रूटमेंट का ऑप्शन आता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया पेज खुलकर आएगा जो कि रिक्रूटमेंट वाला पेज रहेगा। इसमें आप यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट नंबर पे है एडवर्टाइजमेंट नंबर दो दो हज़ार इक्कीस, ठीक है। तो यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे है एडवर्टाइजमेंट नंबर दो दो हज़ार इक्कीस, जो कि मैंने आपको नोटिफिकेशन में बताया था कि यहाँ पर जो वैकेंसी है एडवर्टाइजमेंट नंबर दो दो हज़ार इक्कीस वाली वैकेंसी है। तो इसमें आपको यहाँ पर देख सकते हैं पोस्ट निकली यहाँ पे साइंटिफिक टेक्निकल ऑफिसर वगैरह की। इसमें अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पर सिंपल सा क्लिक here पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक here पर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने एक नया पेज खुलकर आएगा जिस पर से आपको Online अप्लाई करना है और कैसे करना है वो मैं आपको सिखाने वाला हूँ, ठीक है। इसके पहले Online अप्लाई करने से पहले मैं आपको एक बार फिर बता देता हूँ, आपको नोटिफिकेशन पूरा पढ़ लेना है, उसके बाद ही अप्लाई करना है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं पंद्रह तारीख ओपनिंग डेट है और क्लोजिंग डेट है चौदह मई, पंद्रह अप्रैल से चौदह मई, ठीक है। और यहाँ पर आपको रिक्रूटमेंट का जो है एडवर्टाइजमेंट भी मिल जाएगा, नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा, आप यहाँ से इसको डाउनलोड करके पूरा पढ़ सकते हैं। मैंने आपको शॉर्ट बताया। अब यहाँ पे एक ऑप्शन है वन टाइम रजिस्ट्रेशन का, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड है तो यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं या फिर आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। जैसे वन टाइम रजिस्ट्रेशन पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया फॉर्म खुलकर आएगा, इस पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है। अब रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, सबसे पहले आपको प्राइमरी डिटेल्स आपकी यहाँ पर जो है इनको यहाँ पर आपको भरना पड़ता है इस फॉर्म में। Online सब होता है यहाँ पर, आप मोबाइल से भी ये काम कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल है। या फिर अगर आपके पास कंप्यूटर पीसी है तो आप कर सकते हैं। सबसे पहले एप्लीकेंट का नाम लिखना है, उसके बाद फर्स्ट नेम आपको लिख देना है, मिडल नेम अगर है तो लिख देना है, फिर लास्ट नेम आपको लिख देना है, ठीक है। उसके बाद आपको फादर नेम लिखना है, अगर आप लेडीज़ है मैरिड है तो आप हस्बैंड नेम यहाँ पर लिख सकते हैं। मदर नेम लिखना है, डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर डाल देना है, उसके बाद जेंडर चूज़ कर लेना है, उसके बाद मैरिटल स्टेटस यहाँ पे चूज़ करना है, मैरिड अनमेरिड, नेशनलिटी आपको यहाँ से चूज़ कर लेना है इंडियन, और फिर आपको डिटेल ऑफ कम्युनिकेशन देना था। तो डिटेल ऑफ कम्युनिकेशन में आपको परमानेंट एड्रेस लिखना है और करस्पॉन्डेंट एड्रेस लिखना है। अगर दोनों एड्रेस सेम है तो यहाँ पर जो चेक बॉक्स बना हुआ है उस पर क्लिक कर दें तो दोनों सेम फिल हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर आपको इतना सब कुछ करने के बाद स्टेट वगैरह पिन कोड सब यहाँ डाल देना है। उसके बाद मोबाइल नंबर यहाँ पर डालना है, कंफर्म मोबाइल नंबर आपको सेम वही मोबाइल नंबर डाल देना है, ईमेल आईडी डालना है और कंफर्म ईमेल आईडी डालना है। उसके बाद आपको आप चाहे तो यहाँ आधार नंबर दे सकते हैं और नहीं भी दे सकते, ऑप्शनल है यहाँ पे, मैंडेटरी नहीं है। उसके बाद आपको लॉगिन आईडी पासवर्ड बनाना है। लॉगिन आईडी पासवर्ड बनाने के लिए आपको यहाँ पे लॉगिन आईडी बनाना है। लॉगिन आईडी आप जैसे ही बनाएंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन है चेक अवेलेबिलिटी थी, इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपने जो लॉगिन आईडी बनाई है उसके हिसाब से आपको यहाँ पर चेक कर लेना है कि वो अवेलेबल है या नहीं। उसके बाद कंफर्म लॉगिन आईडी डालना है, फिर आपको लॉगिन पासवर्ड डालना है। लॉगिन पासवर्ड पंद्रह कैरेक्टर तक का चलेगा, ठीक है। इसमें स्पेशल कैरेक्टर वगैरह अपर केस लोअर केस सब होना चाहिए। उसके बाद सेम पासवर्ड आपको फिर टाइप कर देना है, जो यहाँ पर कैप्चा दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक करके नेक्स्ट कर देना है। तो चलिए हम फटाफट से यहाँ पर अपनी जो फिलअप डेटा है पूरा फिलअप कर देते हैं। यहाँ पे देखिए हमने पूरा डेटा फिलअप कर दिया। अब यहाँ पर हम नेक्स्ट पर क्लिक कर देते हैं। जैसे नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आप तो आपका जो लॉगिन आईडी पासवर्ड है वो क्रिएट हो जाएगा। आपको सिंपल सा कुछ नहीं करना है, इसमें आपकी पूरी जानकारी यहाँ पर देख लेनी है और यहाँ पर एक ऑप्शन आता है चेक बॉक्स का, इस पर चेक मार्क लगाकर सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे सबमिट पर क्लिक कर देंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा, फर्स्ट स्टेप आपकी कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह से बहुत ही इजी वे में आप इस पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए आपका रजिस्ट्रेशन हो चुका है, आपने जो लॉगिन आईडी पासवर्ड बनाया है उससे आप लॉगिन कर सकते हैं। तो यहीं पर दो ऑप्शन है, क्लिक here to login और क्लिक here to home. तो आपको यहाँ पर क्लिक here to login पर क्लिक कर देना है। अब जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपका जो रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन करते वक्त आपने रजिस्टर्ड लॉगिन आईडी पासवर्ड बनाया वो आपको यहाँ पर डाल देना है और यहाँ पर जो कैप्चा दिखाई दे रहा है कैप्चा फिलअप करके लॉगिन कर लेना है, ठीक है दोस्तों। तो इतनी सिंपल सी स्टेप्स हैं रजिस्ट्रेशन की। उसके बाद आपने जो ईमेल आईडी दी है रजिस्ट्रेशन करते वक्त उस पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर डाल देना है सिंपल सा, और ओटीपी डालने के बाद आपको उसको वेरीफाई कर लेना है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए हम वेट करते हैं ईमेल आईडी पे, चेक करते हैं कि हमारी ईमेल आईडी पे ओटीपी आया है या नहीं, और जैसे ही यहाँ पर ओटीपी आ जाएगा तो हम ओटीपी यहाँ पर डाल देंगे। एज it is जैसे जैसे मैं बताता जा रहा हूँ ऐसे आपको करते जाना है। अगर वीडियो पर आपने लाइक नहीं किया तो अभी सबसे पहले लाइक कर दे वीडियो को, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो यार, है ना। हम ऐसी ही नई नई वीडियो आपके लिए हमेशा लाते रहते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास ओटीपी आ चुका है। अब हम यहाँ पर ओटीपी फिलअप कर देते हैं और वेरीफाई कर लेते हैं। जैसे वेरीफाई पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक ऐसा नया पेज खुलकर आ जाएगा।
इस पर आपको यहाँ पर जितनी वैकेंसी निकली है पूरी डिटेल यहाँ पर रहेगी। आपको जिस वैकेंसी के लिए अप्लाई करना है आप यहाँ से क्लिक here करके उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर टोटल 300 स्टार्टिंग मैंने अब जो बताया था 377 कुछ वैकेंसीज है। तो आपको आपकी क्वालिफिकेशन के हिसाब से यहाँ पर अप्लाई करना है। लेकिन मैं आपको एक बार फिर से बता दूँ, अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन को पढ़ लेना है। डिटेल वाइज पूरा नोटिफिकेशन पीडीएफ के रूप में आपको मिल जाएगा। इसके लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, आप वहां से जाकर भी देख सकते हैं, ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा। उसके बाद आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, जैसे मैं अपनी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उसके हिसाब से, जैसे मेरे पास टेंथ ट्वेल्थ है तो मैं यहाँ पे टेक्नीशियन क्रेन ऑपरेटर की वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकता हूँ। तो यहाँ पे मैं देख लेता हूँ कहाँ पर है टेक्नीशियन क्रेन ऑपरेटर बी वाली वैकेंसी। उसके सामने ही आपको क्लिक here का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप वहाँ पर क्लिक here करके फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए क्लिक here का ऑप्शन आपको मिल जाएगा और क्लिक here जैसे ही करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज खुलकर आएगा। इसमें आपको आपकी कुछ बेसिक डिटेल डालनी है, क्वालिफिकेशन डिटेल डालनी है। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले आपने जो पोस्ट सिलेक्ट की है उसके हिसाब से यहाँ पे पोस्ट आ जाएगी लिखकर। डेट ऑफ बर्थ आपकी बाय डिफॉल्ट आएगी, जेंडर बाय डिफॉल्ट आ जाएगा जो आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त दिया था। उसके बाद यहाँ पे कैटेगरी चूज़ कर लेना है। जो भी कैटेगरी आपकी चूज़ करेंगे वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। जैसे अगर आप एस सी एस टी है तो फिर आपको यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह नंबर सब यहाँ पर शो करना पड़ेगा, आपको टाइप करना पड़ेगा। ठीक है, और अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी से तो यहाँ पर उसके बाद सिंपल सा रिलीजन आपको चूज़ कर लेना है, जो भी आपका रिलीजन है। उसके बाद आपको स्टेट ऑफ डोमिसाइल, आप किस स्टेट के निवासी हो आपको यहाँ सिलेक्ट कर लेना है, जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं। उसके बाद आपको are you are you from P W D category, तो आप यहाँ अगर अगर, अगर है पर्सन विद डिसेबिलिटी के साथ में तो यहाँ पर यस नो कर सकते हैं। उसके बाद are you an ex service man, तो आप यहाँ पर नो कर दें, अगर है तो यस कर सकते हैं। एज रिलैक्सेशन आपको यहाँ पर चाहिए, अगर चाहिए तो यस या फिर नो कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद आपको अगर आप जम्मू कश्मीर डिवीज़न से हैं तो यहाँ पर आपको यस करना है, अगर नहीं है तो फिर सिंपल सा नो कर सकते हैं, आगे बढ़ जाना आपको। Whether you are child और family member of died in 1984, तो यहाँ पर आपको नो कर देना है सिंपल सा। Are you presently employed, अगर आप प्रेजेंटली कुछ वर्क कर रहे हैं तो आप यस करें या फिर यहाँ पर सिंपल सा नो कर दें और आगे बढ़ जाएँ। उसके बाद आपको यहाँ पे एजुकेशनल डिटेल डालनी है। एजुकेशन डिटेल में आपको एसएससी मतलब टेंथ, एचएससी, ट्वेल्थ, डिग्री वगैरह के यहाँ पे पूरी डिटेल डालनी है। ठीक है, आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं वो मैंडेटरी रहेगा, स्टार फील्ड रहेगा वहाँ पर। उसके बाद आपको सर्टिफिकेट तो अपलोड यहाँ पर अपलोड करना है। एसेंशियल डिटेल में आपको यहाँ पर अगर जैसे मैं जिस पोस्ट के लिए यहाँ पर अप्लाई कर रहा हूँ उसके लिए लाइसेंस चाहिए तो यहाँ पर आपको यस कर देना है अगर आप भी इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। उसके बाद सिंपल से आपको फोटोग्राफ और जो है सिग्नेचर अपलोड करना है। फोटोग्राफ की जो साइज़ है 20 से 50 के बी होना चाहिए और सिग्नेचर की साइज़ जो है 10 से 20 के बी होना चाहिए। और अपलोड कर देने के बाद आपको एग्जामिनेशन सेंटर चूज़ कर लेना है, तीन एग्जामिनेशन सेंटर चूज़ करना है। उसके बाद आपको सेव एज ड्राफ्ट में क्लिक करके इसको नेक्स्ट कर देना है, ठीक है। जैसे नेक्स्ट करेंगे तो आपको प्रीव्यू पेज खुलकर आ जाएगा और प्रीव्यू आप देख लें, अगर उसमें अगर आप सुधार करना चाहते तो सुधार कर सकते हैं, नहीं तो फिर इसको प्रिंट आउट आप कर लें और फाइनल सबमिट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप ये फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, बहुत ही ईजी स्टेप है। आपकी जो क्वालिफिकेशन है उस क्वालिफिकेशन के हिसाब से ही आपको ये फॉर्म फिलअप करना है। दोस्तों वीडियो कैसी लगी, अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें यार, है ना। चैनल फटाफट से सब्सक्राइब।